हलो दोस्तों स्वागत है आपका एक पर फिर सेमार चैनल पर यहां पर में बात करने माले हैं जहूर हमद चौधरी अस्टेडियम चटोग्राम के पीच रिपोर्ट के बारे में इस ग्राउंड का पीच रिपोर्ट इसलिए महत्पूर्ड है कि यहां पर पकिस्तान और बंगल कि यहां पर हुए हैं उसके हिसाब से मैं आपको यहां पर बताऊंगा कि किस तर से मैसे हो सकता है सबसे पहले बात करते हैं तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब करें ना ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आप बिल्कुल भी मिस ना करो उसके अलावा अभी आप मुझसे ने जूड़े हो तो यह जो है डीटेल्स है यह वाटसब का नंबर है और यह टेलीग्राम का जो है लिंक है जहां से आप मुझसे जूड सकते हो जहां पर आपको किसी भी मैस की रिगार्डिंग किसी तरह का इंफोर्मेशन जो हो आपको बहुत एजली जाना जाता है इसके लावा बीर श्रेस्र साहीद के नाम से जो है वह भी जाना जाता है आप यहां पर बात करते हैं तो यह आपको चटोग्राम बंगलादेश में देखनी को मिलेगा और यह होम बंगलादेश टीम का है और साथ में जो चटोग्राम का डिवीजन जो है यह यहां पर हो रहे होंगे तो उनमें भी आपने ध्यान दिया हुआ कि यहां पर रहा था तो हर मैच में अगर एडिशन के बाद करें यहां पर हो रहा था तो हर मैच में आप है कि इससे कोई ही मैच बचन जिसमें एक सटर असी से जो है कम रान लग रहा हो और तो इसका मतलब है कि ग्राउंड जो आपको देखने मिलेगा और चोटा इरिया के कारण चोटा जो बाउन्डी है उसके कारण यहां पर बनता है यहां पर ज्यादा स्यादा यहां यहां पर यहां पर बढ़ते जाता है आगे अच्छा रहता है बैट्समेन के लिए थर्ड थोड़ा थोड़ा बाउंडरी जो है वो उतना ही रहते हैं लेकिन जो पीच की बिएवियर हो थोड़ा बदलना शुरू जाता है जैसे जैसे पीच थोड़ा ओल्ड होते जाता है बॉलिंग ज इसे पीनर को मुद्ध मिलता है और साथ में जो स्वीब बॉलर होते हैं जिनके फोड़ा सा की तो गरीपिग के वाज़े से जो हो वहां पर डिफिकल्टी होता है बैटिंग करना तो अप यहां पर बात करते हैं कि यहां पे जैसे डेल फो और फीप तर होता है तो दिरे दि बीचे उल्ड होते जाती है चार दिन पांच दिन जब होने लगता है तो बैटिंग करना धीरे-धीरे मुश्किल होते जाता है और इस ग्राउंड के हिसाब सब देखोगे कि यहां पे तोजित के जो हो पहले बैटिंग करना ही जो है वो अच्छा रहेगा और यहां पे जो हा सबसा जो नमी रहता है ड्राउंड में रहेगा और वहाँ पर सेंब भॉलर्ट को मदद मिल सकता है ऐसे भी हो सकता है कि जैसे साहीन अफ्रीदी जैसे गंदवाद यहां पे खतरनाक हो सकता है लेकिन पकिस्टान के लिए वरी के बात नहीं होगा कि रहमान इसमें खेल नहीं रहे लिए बंगलाद इसके लिए वरिंग की बात होगी पहले बैट करेगा तो कि जैसे जैसे बहुत ही बहुत ही बहतर रहेगा तो वैसे गराउंड पे थोड़ा सा डिफिकल्टी हो सकता है सुरवात के पांच साथ उबर उसके बात करना बहुत ह सब्सक्राइब तो तो यहां पर यहां पर देखने को मिलेगा वोड याई में जो कि यह बहुत यहां आच्छा जो आपको देखने को मिल रहा है इसे लगाए इसले बीचले मेसे हो चुका है जिन में से आठ फरस्ट जीता है छे सकेंड बैट जीता है और आब आप देखो और जो फोर्त है वह बैटिक करना अब यह वह कापी आसान रहता है इस अलावा जो से बांड़ियर है उसके compare में तो यहां पर हमने सारी सीज़ों हो देख लिया और असा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक जरू करना चैनल के सब्सक्राइब करें ना और अभी तक आप मुझसे नहीं जूड़ हो तो यह है वाट्सप का नं